हाँ हलो स्टुडेंट्स गुड मार्निंग अबरीबडी देखो आज मैं क्लास एट के लिए एट क्लास के लिए एसस्टी का एक नया चप्टर लेके आया हूं जो रिवेन्यू से रिलेटेड है रूरल लाइफ एंड सोसाइटी चप्टर का नाम है रूरल लाइफ एंड सोसाइटी इस चप्टर में मैं डिल करूंगा में रिवेन्यू के बारे में देखो मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था एक्स्पैंशन आप ब्रिटिस रूल इन इंडिया कालकाटा प्रेसिडेंशी मद्राश प्रेसिडेंशी बंबे प्रेसिडेंशी लगबद इन तीन प्रेसिडेंशी तीन प्रांतों में अंग्रेजों का एक तरह से शासन पूरा फैल गया था लेकिन 1757 में जो प्लासी का युद्ध हुआ उसकी बाद बंगाल बिहार और उरिशा इसकी दिवानी अंग्रेजों के पास आ गई अब दिवानी का मतलब क्या होता है इकठा करने का अधिकार उस समय में सोर्स पैसे का में सोर्स लैंड ही थी जमीन ही थी लैंड रिवेन्यू मिलता था जमीन से मिलता था वो सारा अधिकार इन राजियों का इनको मिल गया तो इन्हों ने क्या किया अपने जो इस्ट इंडिया कंप्पनी थी चुकि ये इस्ट इंडिया कंप्नी इंप्रियलिस्टिक थी, समराज वाधी थी, पूरा फैलाव कर रही थी, तो अपने बिजनेस को स्थाई प्रदान करने के लिए उनको पैसे किया सकता होती थी वो पैसा उनसे उनको रिवेन्यू से ही मिलता था उन्होंने सोचा कि क्यों नहीं रिवेन्यू को एक सिस्टेमेटिक बना जाए सिस्थेमिटाइज किया जाए ताकि हमेशा उनको प्रोपिट होता रहे । अरि हिसके बाद उन्हों ने जब स्ट गवर्णर जनरल। कि worden हेस्टिंग्स इंडिया में आया तो वाहो एस्टिंग्स ने एक न्या सिस्टम बनाया उसके पहले क्या होता था जो रिवेन्यू का कलेक्शन होता था वो रेजा खान करते थे अंग्रेजों की विहाब पर पॉइंट किये गए थे करते थे लेकिन उसमें बहुत ज्यादा करप्शन और मिस्मेनेजमेंट था तो इंग्लिस इस्ट इंडिया कंपनी ने जब उसमें वाइन हैस्टिस गवर्नर जनरल बनके आया तो उसने रिवेन्यू के कलेक्शन को ठेकेदारी प्रता जो सबसे अधिक बोली लगाएगा कि हम इतना रिवेन्यू देंगे जो सबसे अधिक रिवेन्यू पे करेगा उसको रिवेन्यू कलेक्शन का अधिकार दिया जाएगा अब उसकी भी बड़ी सारी डे मिरिट्स हैं लोग एक बार बोली लगा देते थे जब पैसा इकठा करते हैं पैसा हो भी नहीं पाता था क्योंकि बहुत ज्यादा उनको देना पड़ता था रिवेन्यू कलेट करके अंग्रेजियों के लिए तो कई सारे तो छोड़के ही चले गए और यह इसकी डिमेरिट्स यही थी कि यह भी मिस मैनेजमेंट ही हो गया थ अब देखो इसके बाद लाड वान हेस्टिंग के बाद 1793 में लाड कार्णवालिस यहां का गवर्नर जनरल बना तो लाड कार्णवालिस ने बिहार में बंगाल में और मद्राश प्रेसिडेंसी के भी कुछ इलाके में उसने एक जमिदारी प्रथा शुरू की उसने उन इल इल्याकों से जीले होते थे उन इलाकों में उसने बड़े बड़े जमिदारों को ही पूरी की पूरी जमिदी उसने एक प्रसासनिक वह बनाई थो जिस्ति का भी प्रेस्ट बनाया था वह हीर्ट होता था लेकिन गाओं की खेती से एक रिवेनियू कठा करना और इस्ट इंडिया कमपनी को देना इसके लिए उसने एक सिस्टम बनाये शुकत है पर्मानेंट से टैलमेंट उसने जमीन को बड़े-बड़े जमीदारों को दे लिया अब जो लोग छोती-छोते जमीदार थे जमीन पर काम करने वाले थे वो सब के सब बड़े बड़े जमीदारों के टीनेंट हो गए किरायदार हो गए अब उनके खेतों में यह लोगकाने लगे और रिवेन्यो दे चैettsारा जमीदार ही कलेक्ट कर के ज्यादा एकठा करना चाहते थे कंपनी को देना है तो कुछ अपने पास भी रहना चाहिए इस में बहुत सारे जमिदार लगभग तीन डिकेड में लगवत ती साल बीते बीते वन थर्ड जमिदार तो छोड़के ही भाग दे उतना रिवेन्यू पे नहीं कर पाते थे फिर व बात क्या हुआ एक नई प्रथा और लागू की गई देखे पहले वायन है स्टिक्स ने शुरू किया आक्षन द्वारा फिर लाट कार्ण वाइस ने 1793 में पर्मानेंट सेटिल्मेंट के द्वारा उसके बाद एक नई ब्योस्था लागू देखें अपने लिग दूं पर् पर्मानेंट सेटिल्मेंट यह 1793 में लाड कार्ण वालिस इसने शुरू किया था इस पर्था पर्मानेंट सेटिल्मेंट को और इसमें क्या था जमिदारी प्रथा थी जमिदारी प्रथा थी अब इसके बाद एक और नई नया सिस्टम लाया गया उस नए सिस्टम में थोड़ा सा इसको चेंज किया गया कह सकते हैं कि एक यह रियोफाइंड वे था तो उस उस सेटिल्मेंट को हम लोग रायत वारी सेटिल्मेंट कहते हैं रियोत वारी सेटिल्मेंट दिखें यह सेटिल्मेंट क्या थे इस सेटिल्मेंट में जो किसान खेती करते थे वह जमीन डारेक्टली उन्हीं को दी गई और सीधे किसानों से ही रिवेन्यू कलेक्ट किया जाने लगा इस सिस्टम को लागू करने वाला ठामस मुन्रो था थामस मुन्रो था थामस मुन्रो ने इस सिस्टम को लागु किया सिस्टम को और यह सिस्टम पर्मानेंट सेटिल्मेंट से थोड़ा ज्यादा बेटर माना जाता था ठीक है जहां पर सीधे कलेक्शन उन कल्टिवेटर से होता था जमिदारों का जो बीच में रोल था और रगभग खतम कर दिया गया इसमें रेगुलर इंटर्वर्ल पर रिवेन्यू को बढ़ाने की भी विवस्था थी किस समय समय पर रिवेन्यू को इनक्रीज किया जा सकता है इस तरह की विवस्था थी लेकिन इस विवस्था में क्या हुआ सीधे पीजेंट्स के ऊपर ओबर बर्डन हो गया पीजेंट्स के ऊपर सीधे ओबर बर्डन हो गया क्योंकि रिवेन्यू का बहुत जादा होता था अब इसके बाद एक तीन हंड्रेड ट्वेंटी टू में लगभग एक और सिस्टम लागू किया गया जिसको महलवारी सिस्टम कहा जाता है महलवारी सिस्टम एक तीन ट्वेंटी टू में देखो महाल या महल का मतलब होता है एक फिक्स एरिया ऐसे एक गाव दो गाव जो इनकी फिक्स एरिया होती है उसको महाल कहा जाता था इसको होल्ट मैकेंजी ने मैकेंजी ने इसको लागू किया था मैकेंजी लागू किया था इसमें क्या था यह जो सिस्टम लागू किया गया आम तोर से जर्ण जमुना का सारा मैदान है नार्थ वेस्ट परविंसे पंजाब है इधर के जो इलाके है siguiाना व तो सब लोग अपने फ्रेय करते थे लेकिन सारा क्लेक्षन ओ करके फिर इस्ट इंडिया कंपनी को देते थे। कि और अब कहा जा सकता है कि पर्मानेंट सिस्टम में जहां जबंदार थे रहेत्वाडी सिस्टम में जहां सीधे कलेक्षन होता था। इस सिस्टम में village to village collection शुरू हो गया और वही कर सकते हैं प्रधान या collection करने वाले representative यह लोग होते यह करते थे इसमें सरकार को periodic increasement करने का अधिकार था सरकार revenue को बढ़ाती रहती थी बीच बीच में इसमें सरकार को कोई last नहीं था कर सकते हैं कि यह system थोड़ा सा उन दोनों से improved system था अब देखिए अंग्रेज जो थे शहरों में तो पूरा किये हुए थे लेकिन में सोर्स के रूप में जो उनको revenue मिलना था वो गाओं से मिलना था तो बार-बार एक रेरियन सिस्टम में क्रिसी ब्यावस्था में revenue collection के लिए बार-बार यह लोग परिवर्तन करते रहते थे क्योंकि उनका पूरा इसी पर बेस था उनका सारा पैसां को यहीं से मिलना था तो यह तो पर्मानेंट सेटेलमेंट है रैतवारी सेटेलमेंट है महलवारी सेटे करेंगे ठीक है थैंक्यू अभी बटी